हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे third chapter of eleventh NCERT, that is plant kingdom. ठीक है, तो सेकंड चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था कि पांच तरह के किंगडम्स हमको पढ़ने हैं इलेवेंथ क्लास में। उसमें से हम लोगों ने किंगडम मोनेरा कंप्लीट कर लिया, किंगडम प्रोटिस्टा हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया और किंगडम फंजाई हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। ठीक है, अब जो plant kingdom है और एनिमल किंगडम है, ये सेपरेट चैप्टर्स के फॉर्म में हमको एनसीईआरटी में दिए हुए हैं। तो हम लोग अब plant kingdom, ठीक है, plant kingdom जो है काफ़ी बड़ा किंगडम है, इसमें भी बहुत सारे डिविजन्स हैं, तो उनके बारे में हम लोग आज स्टार्ट करेंगे। This is the lecture one. Yes, तो सिस्टम्स ऑफ बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। तो इससे पहले जो आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, उससे रिलेटेड चीज़ें भी यहाँ पर है, तो इंटरलिंक्ड है सेकंड चैप्टर और थर्ड चैप्टर। तो तीन तरीके के क्लासिफिकेशंस हैं, आर्टिफिशियल सिस्टम, नेचुरल सिस्टम और फाइलोजेनेटिक सिस्टम। मतलब कैसे हम लोगों ने प्लांट्स को क्लासीफाई किया, उसके अलग-अलग सिस्टम्स हैं जो अलग-अलग साइंटिस्ट ने डेवलप किए। ठीक है, फर्स्ट है आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम। आपको क्वेश्चन किस तरीके से आएगा यहाँ पर कि किसने डेवलप किया, ठीक है, कब डेवलप किया, उस तरीके के क्वेश्चंस आ सकते हैं, उसमें क्या बताया ये पूछा जा सकता है। ठीक है, तो किसने दिया artificial classification system? Carolus Linnaeus. यहाँ पे कार्ल लीनियस लिखा है पर इसका पूरा नाम है कैरोलस लीनियस, ये आपको पता है, पहले भी इसका नाम आ चुका है। This is the earliest system of classification, मतलब सबसे पहले आने वाला क्लासिफिकेशन ये था आर्टिफिशियल। ठीक है, they were based on vegetative characters और superficial morphological character such as habit, colour, number and shape of leaves. ठीक है, तो ये जो है ये किसके ऊपर बेस्ड था? सुपरफिशियल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, मतलब जो देखने में दिख रहा है हमको, जो दिखाई दे रहा है, उन चीजों पे ये बेस्ड था। ठीक है, Linnaeus artificial system of classification was based on the androecium structure. ठीक है, तो आर्टिफिशियल सिस्टम जो है यहाँ पर इसने एंड्रोशियम स्ट्रक्चर के ऊपर दिया। लीनियस वाला जो है वो एंड्रोशियम स्ट्रक्चर के अलग-अलग प्लांट्स में जैसा एंड्रोशियम स्ट्रक्चर होगा उसके अकॉर्डिंग उसको क्लासीफाई करें। ठीक है, हमको याद रखना है ये एक हिस्ट्री है, हम इसको आप फॉलो नहीं कर रहे हैं बट ये हिस्ट्री है, तो हमको हिस्ट्री की तरह इसको समझना है। ठीक है, अब इसके ड्रॉबैक्स क्या थे? जैसे मैंने आपको बताया कि इसको अब हम फॉलो नहीं करते हैं। They separated the closely related species since they were based on a few characteristics. अब सिर्फ एंड्रोस्ट-, एंड्रोशियम स्ट्रक्चर मैच नहीं हो रहा तो इसका मतलब उनको अलग-अलग कर दो, ये कोई कॉन्सेप्ट नहीं बना। ठीक है, ये कोई बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट नहीं बना, तो ये इसका एक ड्रॉबैक है। Equal weightage to vegetative and sexual characters, ठीक है, ये हम नहीं दे सकते। वेजिटेटिव कैरेक्टर्स और सेक्सुअल कैरेक्टर्स को इक्वल वेटेज इसने दिया था, बट ऐसा नहीं हो सकता because since the vegetative characters are more easily affected by environment. ठीक है, वेजिटेटिव कैरेक्टर जैसे मान लो कि भाई किसी का फ्रूट साइज है या लीफ साइज है, ये वेजिटेटिव करेक्टर। रिप्रोडक्टिव करेक्टर्स क्या है? फ्लावर का शेप, फ्लावर का कलर, फ्लावर का स्ट्रक्चर, these are reproductive. तो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स जो होते हैं वो इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होते, ठीक है, बट वेजिटेटिव करेक्टर्स बहुत जल्दी चेंज हो जाते हैं। तो आपको किसी चीज़ को क्लासीफाई करना है तो आपको कुछ कांस्टेंट चीज़ें ढूंढनी पड़ेंगी ना, आप जो वेरिएबल चीज़ है उसके बेसिस पे क्लासीफाई नहीं कर सकते, ठीक है, कि उसका फ्रूट इतना बड़ा होता है, इतना ही बड़ा, जैसे मान लो पम्पकिन है, अब पम्पकिन इतना ही बड़ा होता है और ये इसके बेसिस पे हम लोगों ने क्लासीफाई कर दिया, बट अगर हमने इन्वायरमेंट चेंज हुआ, गर्मी सर्दी हो गई तो पम्पकिन छोटा हो गया, फिर तो वेरिएबल हो गया। तो हमको कोई ऐसी चीज़ ढूंढनी है जो वेरिएबल नहीं होती, और रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर जो है वो ज़्यादा वेरी नहीं करते, वो हमेशा कांस्टेंट रहते, ठीक है। तो इक्वल वेटेज नहीं देनी चाहिए थी, सेक्सुअल कैरेक्टर्स को वेटेज ज़्यादा देनी चाहिए थी या उसके बेसिस पे करना चाहिए था, बट इसके बारे में ऐसा है तो हमको पढ़ना है, ठीक है। इसने क्यों गलती की, क्यों सही नहीं दिया, वो हमको नहीं सोचना है, इसने क्या किया और क्या इसके ड्रॉबैक्स थे ये हमको याद रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं, सेकंड आया नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम, ठीक है। किसने दिया? George Bentham and Joseph Dalton Hooker. These are based on natural affinities among organism. Organisms के बीच में नेचुरली जो एफिनिटीज है, ठीक है। It consider external features and internal features, ठीक है। इसने बाहर के स्ट्रक्चर्स भी देखे, ठीक है, ultra structure, anatomy, embryology, phytochemistry, ये सारी चीज़ें इन लोगों ने देखी। तो इंटरनल एक्सटर्नल, उसमें क्या था? सिर्फ एक्सटर्नल, इससे पहले वाले में सिर्फ एक्सटर्नल, इसमें थोड़ा इंटरनल फीचर्स भी देखे। Classification of flowering plants given by Bentham and Hooker, इसको हम बेंथम एंड हुकर के नाम से जानते हैं। फ्लावरिंग प्लांट्स मतलब एंजियोस्पर्म्स का जो क्लासिफिकेशन है वो बेंथम एंड हुकर ने दिया, ठीक है। तो ये नेचुरल। थर्ड आया हमारा फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सिस्टम, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बताया है कि फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सबसे बेस्ट होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसमें हमारा इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप भी जुड़ता है। जैसे कि आपको मैं पहले भी एक एग्जांपल दे चुका हूं कि अगर मान लो आपको कोई तीन ऑर्गेनिज्म देता है, मैन, डॉग एंड मंकी, और आपको बोलता है कि इन तीनों को दो ग्रुप में डिवाइड करना है, इन तीनों को दो ग्रुप में डिवाइड करना है, मतलब एक ग्रुप में दो को रखना पड़ेगा, एक ग्रुप में एक को रखना पड़ेगा। तो एक ग्रुप में आप किसको रखोगे? अगर मैं एक्सटर्नल फीचर देखने जाऊं तो तीनों के अलग-अलग फीचर्स हैं, है ना। बट अगर मैं इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप देखने जाऊंगा तो मैं मंकी और मैन को एक ग्रुप में रखूंगा और डॉग को अलग ग्रुप में रखूंगा।
है ना। अगर मैं एक्सटर्नल फीचर देखने जाऊँ तो डॉग और मंकी दोनों का साइज थोड़ा ज़्यादा मैच कर रहा है, ह्यूमन से तो बिल्कुल मैच नहीं कर रहा मंकी का साइज। उस हिसाब से तो मैं डॉग और मंकी को एक ग्रुप में रखता और ह्यूमन को एक ग्रुप में रखता। बट अगर मैं इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप देखने जाऊंगा तो मंकी और ह्यूमन को एक ग्रुप में रखूंगा। तो ये एक बेस्ट सिस्टम है क्लासिफिकेशन का जो अब हम फॉलो करते हैं, ठीक है। तो सबसे बेस्ट सिस्टम है फाइलोजेनेटिक का क्लासिफिकेशन, ठीक है। These are based on evolutionary relationship among the organism. This assumes that organism in the same taxa have a common ancestor, ठीक है। तो जो ऑर्गेनिज्म सेम टेक्सा में है वो एक कॉमन एंसेस्टर से बने हैं, ये हम ऐसा मानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दिखाया हुआ है जैसे कि ये इवोल्यूशन जो है वो एक ही ट्री में से हुआ, एवोल्यूशनरी ट्री दिखाया कि ये सब एक ही एंसेस्टर से बने हैं, ठीक है। तो ये अच्छा सिस्टम है फाइलोजेनेटिक जो हम लोग आगे भी फॉलो करते हैं, ठीक है। उसके बाद other sources to resolve the problems of classification, अलग अलग तरीके हैं। जैसे फर्स्ट है न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी, इसमें हम क्या करेंगे, all, all observable character it is carried out using computers, ठीक है। तो हम सारी चीज़ें रखेंगे कौन सी मैच हो रही है। जैसे आजकल आप अमेजोन, फ्लिपकार्ट पे फिल्टर्स लगाते हो ना कि ये होना चाहिए। मान लो आप मोबाइल खरीदने जा रहे हो अमेजोन पे, तो वहाँ पे फिल्टर्स आते हैं कि भाई ये कंपनी का होना चाहिए, इन पांच में से एक कंपनी का होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद उसमें छः जी बी रैम होना चाहिए, उसमें इतना, इतना इंटरनल मेमोरी होना चाहिए, उसका स्क्रीन साइज़ इतना होना चाहिए, उसमें हेडफोन जैक होना चाहिए। ऐसे हम लोग फिल्टर्स लगाते हैं मोबाइल खरीदते समय। वैसे ही ऐसे फिल्टर लगाएंगे, भाई इसका स्ट्रक्चर ऐसा सेम होना चाहिए, फ्लावर स्ट्रक्चर ये होना चाहिए, वो सारी चीज़ें जब हम देखेंगे तो उसको हम बोलते हैं न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी, ठीक है। तो ये कंप्यूटर के थ्रू किया जाता है, प्रोसेसिंग करके डाटा निकाला जाता है, उससे डिवाइड हो जाएगा कि भाई ये सारे सिमिलर आ रहे हैं तो इनको एक क्लास में रख दो, ये सारे प्लांट सिमिलर आ रहे हैं इनको इस क्लास में रख दो, ठीक है। उसके बाद है cytotaxonomy, based on cytological information. Cytological information मतलब क्रोमोसोम नंबर, स्ट्रक्चर, बिहेवियर, उसको हम बोलेंगे साइटोटेक्सोनॉमी। इसमें सिर्फ क्या होता है ये क्वेश्चन आ सकता है, ज़्यादा घुमा फिरा के नहीं पूछेंगे। उसके बाद chemotaxonomy, it uses the chemical constituent of the plant. Plant कौन कौन से केमिकल बनाता है, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि भाई मस्टर्ड ऑयल है तो वो मस्टर्ड से ही मिलेगा, पाम ऑयल पाम से मिलेगा, मतलब हर प्लांट अलग तरीके के केमिकल्स बना रहा है, ठीक है। अगर आपको फ्रेगनेंस का है तो भाई रोज़ का जो फ्रेगनेंस है वो रोज़ के प्लांट से मिलेगा, मतलब वो कोई केमिकल है। तो अलग-अलग प्लांट में अलग-अलग केमिकल्स हैं और उसके बेसिस पे हम उनको क्लासीफाई भी कर सकते हैं, उसको हम बोलेंगे कीमोटैक्सोनॉमी, ठीक है। उसके बाद Traditionally plant kingdom has been divided into two sub kingdom. ये पहले की बात बता रहा हूँ मैं, ये सारी चीज़ें हिस्ट्री बता रहा हूँ, कहाँ से प्रेजेंट से हम लोग पढ़ना है वो भी मैं बताऊंगा। तो ट्रेडिशनली प्लांट्स को हम लोगों ने पहले दो पार्ट में डिवाइड किया था, फेनेरोग्राम्स एंड क्रिप्टोगैम्स, ठीक है। क्रिप्टोगैम्स क्या था? All non flowering plant such as algae, fungi, like. अब देखो यहाँ पे देखो फंजाई भी प्लांट में डाला हुआ था, ठीक है, बट अभी हम लोगों ने पढ़ लिया किंगडम फंजाई अलग से, तो ये पुरानी बात है, और included in this sub kingdom, ठीक है। They are further classified into three division, Thallophyta, Bryophyta and Pteridophyta. ऐसा इन लोगों ने पहले किया। उसके बाद फेनेरोग्राम्स, विजिबल गैमोज, मतलब ऑल फ्लावरिंग प्लांट जिन पे सीड्स आते हैं, फ्लावर्स आते हैं, ठीक है, उनको हम बोलते हैं फेनेरोग्राम्स। जिन पे सीड्स नहीं आते, फ्लावर्स नहीं आते, उनको हम बोला क्रिप्टोगैम्स। ये पहले की बात है, अभी हम ये वाला सिस्टम फॉलो नहीं करते, ठीक है। बट पूछा जा सकता है कि भाई ट्रेडिशनली plant kingdom को कैसे डिवाइड किया था, तो आपको क्रिप्टोगैम याद रखना है, उसमें क्या-क्या आता था वो याद रखना है, और फेनेरोग्राम। फेनेरोग्राम्स मतलब सीड बियरिंग प्लांट्स और non seed bearing plants are cryptogams, ठीक है। They are known as spermatophytes, ठीक है, स्पर्मेटोफाइट्स भी इनको बोला जाता है, ठीक है, सिंस दे प्रोड्यूस सीड्स, ठीक है, ये सीड्स बनाते हैं इसलिए इनको स्पर्मेटोफाइट्स। उसके बाद the seed bearing plants are further divided into gymnosperm and angiosperm. इनको जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में डिवाइड किया गया, ठीक है। जिम्नोस्पर्म है नेक्ड ओव्यूल्स, ठीक है, जिम्नोस्पर्म के ऊपर सीड्स के ऊपर कवरिंग नहीं होती, मतलब फ्रूट नहीं होता। और एंजियोस्पर्म में क्या होता है, सीड के ऊपर फ्रूट प्रेजेंट होता है, कवर्ड होते हैं, ठीक है। तो ये नेक्ड सीड्स होते हैं जिम्नोस्पर्म में, और एंजियोस्पर्म में सीड्स के ऊपर हमको फ्रूट मिलता है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके का क्लासिफिकेशन दिया हुआ था, याद रखना है, इसको अभी हम लोग फॉलो नहीं करते हैं। plant kingdom को क्रिप्टोगैम और फेनेरोग्राम को डिवाइड किया। फेनेरोग्राम में जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म में हमें फर्दर डिवीजन्स यहाँ पे बताए हुए हैं। एंजियोस्पर्म में डाइकॉट, मोनोकॉट ये आपने सुने होंगे। क्रिप्टोगैम्स में थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा। याद रखना ये हिस्ट्री है, इसमें क्वेश्चंस नहीं आते हैं ज़्यादा, ये बहुत पहले की बातें हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इन्होंने क्लासीफाई किया था, ये हिस्ट्री इसको अभी हम फॉलो नहीं करते। फॉलो क्या करते हैं ये मैं आपको आगे बताऊंगा यहाँ से। हाँ, यहाँ से हमारा प्रेजेंट का स्टार्ट होता है। इससे पहले जो भी हम लोगों ने पढ़ा ये plant kingdom का हिस्ट्री था कि ऐसा ऐसा हुआ था, ये सारी थ्योरीज आए थे, ये सिस्टम्स आए थे, ट्रेडिशनल सिस्टम ये थे। अब आज की तारीख में एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग plant kingdom को हम लोग ये पांच पार्ट में डिवाइड करते हैं।
ठीक है, फर्स्ट है हमारा एल्गी। ठीक है, तो हम लोग एल्गी के बारे में पढ़ोगे, आप लोगों ने एल्गी देखा होगा, ग्रीन स्ट्रक्चर होता है। अब देखो वो प्लांट जैसा तो नहीं दिखता एल्गी, छोटा सा सरफेस के ऊपर जहाँ पे मॉइस्चर होता है, पानी गिरता रहता है, पॉन्ड्स के ऊपर एल्गी ग्रो होता है। ठीक है, प्लांट जैसा नहीं दिखता बट उसके करेक्टर्स प्लांट वाले हैं, वो क्लोरोफिल बियरिंग है, वो फोटोसिंथेसिस करता है। ठीक है, इसलिए उसको plant kingdom में रखा गया। उसके बाद ब्रायोफाइट्स मतलब छोटे प्लांट्स, एल्गी से थोड़े बड़े, हल्का सा प्लांट जैसे दिखेंगे बट फुल्ली डेवलप्ड प्लांट्स ये भी नहीं है। उसके बाद टेरिडोफाइट्स, इनसे थोड़ा देखो ये एवोल्यूशन का डायरेक्शन भी यही है, सबसे पुराने एल्गी हैं, फिर उनसे ब्रायोफाइट्स बने, फिर टेरिडोफाइट्स, थोड़े बड़े प्लांट्स। आपने देखा होगा जब आप कहीं माउंटेन रीजन्स पे जाते हो, सापुतारा जाते हो या हिमालय पे जाते हो, तो पूरे जो माउंटेन्स के ऊपर ग्रीन ग्रीन कवरिंग होती है प्लांट्स की, मोस्टली वो जो होते हैं वो होते हैं टेरिडोफाइट्स। ठीक है, तो वो थोड़े ब्रायोफाइट से थोड़े एडवांस। इसमें क्या है एडवांसमेंट है ये जब हम ये पढ़ेंगे तब सीखेंगे कि क्या टेरिडोफाइट में क्या ज़्यादा है इससे। उसके बाद जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म और डेवलप्ड, जैसे जैसे इवोल्यूशन हुआ और डेवलप्ड प्लांट्स, इसमें सीड्स होते हैं। इन तीनों में हमें सीड्स नहीं मिलते हैं। ठीक है, इन तीनों में हमको सीड्स देखने को नहीं मिलेंगे। ठीक है, यहाँ पर हमको इन दोनों में सीड्स देखने को मिलेंगे। ठीक है, सबसे एडवांस कौन से हुए? एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म की क्या पहचान है कि ये फ्लावर बनाते हैं। अगर किसी भी प्लांट पे आपको फ्लावर आता हुआ दिख रहा है तो आप आंख बंद करके बोल सकते हो कि हाँ ये एंजियोस्पर्म है। ठीक है, अगर आपको सीड दिख रहा है बट वो सीड कवर्ड नहीं है, ठीक है, नेक्ड सीड है, उसके ऊपर कोई फ्रूट नहीं बना हुआ है, तो वो जिम्नोस्पर्म की पहचान है। बट सीड्स दोनों में होंगे, इसमें अनकवर्ड और इसमें कवर्ड। और इसकी दूसरी पहचान क्या है? फ्लावरिंग। इसलिए एंजियोस्पर्म को हम लोग फ्लावरिंग प्लांट्स बोलते हैं। अगर कहीं पे भी लिखा हुआ है फ्लावरिंग प्लांट्स तो आपको समझ लेना है कि हम एंजियोस्पर्म की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो इस चैप्टर में हम लोग एल्गी, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म इनके बारे में ज़्यादा पढ़ेंगे। एंजियोस्पर्म के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। एंजियोस्पर्म को डिटेल में फिफ्थ चैप्टर जो है मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स, मतलब morphology of angiosperm fifth chapter अलग से दिया हुआ है। एनाटॉमी, मॉर्फोलॉजी मतलब होता है बाहर का स्ट्रक्चर, एनाटॉमी होता है मतलब इंटरनल स्ट्रक्चर। और ट्वेल्थ में जब हम जाएंगे तब रिप्रोडक्शन ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स, मतलब इसके लिए अलग से तीन चैप्टर है हमारे सिलेबस में। इन चारों के बारे में जो भी कुछ पढ़ना है वो इसी चैप्टर में पढ़ना है, इसके बाद नहीं आएगा इनके बारे में। ठीक है, तो एंजियोस्पर्म के बारे में इस चैप्टर में थोड़ा डिटेल में जानेंगे, ज़्यादा नहीं जाएंगे इसमें क्योंकि उसके लिए अलग से तीन चैप्टर दिए हुए हैं। मॉर्फोलॉजी मतलब एंजियोस्पर्म का बाहर का स्ट्रक्चर पढ़ लो, एनाटॉमी मतलब उसका इंटरनल स्ट्रक्चर पढ़ लो, और रिप्रोडक्शन में उसका पूरा रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ लो। तो एंजियोस्पर्म हमको डिटेल में पढ़ना है तीन चैप्टर्स में, इन चारों को सिर्फ इस चैप्टर में हम लोगों को पढ़ना है।
ठीक है, तो एक एक करके अब नेक्स्ट लेक्चर से हम लोग एल्गी से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, और उसके बारे में हम लोग पढ़ते जाएंगे फटाफट, और जो भी डाउट्स आपके आते हैं वो आप लाइव क्लास में पूछते जाओ, ठीक है। जितने जल्दी आप अपने डाउट्स क्लियर करोगे उतना अच्छा कॉन्सेप्ट बनेगा। ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू सॉल्व करो, जितने ज़्यादा एमसीक्यू करोगे, प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज करो, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, उतने अच्छे से आपके मार्क्स आएंगे, ठीक है। Thank you.